नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं the news now के साथ। इस समय अगर Jammu Kashmir की बात की जाए तो Jammu Kashmir में Covid-19 का कहर जारी है। वहीं सरकार और प्रशासन कई ज़रूरी और एहतियातन कदम भी उठा रहे हैं, परंतु लॉकडाउन की प्रक्रिया जो है वो थमने का नाम नहीं ले रही है, जिस वजह से अगर बात की जाए तो लोगों को जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ रहा है। Kashmir की हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री की बात की जाए तो वो इस समय एक बड़े लॉस से गुजर रही है और अब इन लोगों का कहना है कि ये लोग जो हैं लगातार लॉकडाउन की परिस्थितियों का सामना कर रहे हैं, जिस वजह से इनके कामकाज ठप हो चुके हैं और अब इनके हालात जो हैं बद से बदतर होते हुए जा रहे हैं। ज़रूरत है कि प्रशासन जो है इनकी तरफ ध्यान दे। अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो इनको जो है काफ़ी ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। साथ ही साथ अगर बात की जाए तो इन लोगों ने जो है अब एडमिनिस्ट्रेशन से मांग की है कि इनके लिए कोई फाइनेंशियल पैकेज की अनाउंसमेंट की जाए। अब देखना ये होगा कि इसके बाद, इनकी गुहार के बाद क्या कदम उठाती है एडमिनिस्ट्रेशन। तब तक के लिए आप जुड़े रहें the news now के साथ बाकी अपडेट्स के लिए।
5 अगस्त से, पिछले साल से बिल्कुल ये काम बिल्कुल ठप हो गया है, क्योंकि इसमें वो मज़ा ही नहीं रहा है जो पहले होता था। कारीगर भी कमाता था, हम भी कमाते थे, सब कमाते थे, शोरूम वाले लेते थे हमसे सामान, वो भी कमाते थे। लेकिन पिछले साल से ये अब हमारे पास जितना भी सामान बचा हुआ है, जितने भी कारपेट्स हमारे पास बचे हुए हैं, ये ऑन अप्रूवल हमने रखे हुए हैं। बाहर भी, हिंदुस्तान के बहुत सारे शहरों में रखा है, जितने भी शोरूम है वहाँ पे हमने ऑन अप्रूवल के ये रखा है उनके पास। जब उनसे ये निकल जाता है तभी वो हमें बोलते हैं फ़ोन पे, आ जाओ, आपका कोई टुकड़ा निकल गया है, 2 बाई 3 निकला है, 4 बाई 6 या कोई भी साइज़ हो, तो फिर वो पेमेंट करते हैं हमें, वो भी 6 महीने में। इसलिए ये बिल्कुल ही ख़त्म हो गया, ये इसका अब कोई चांस नहीं है बचने का, क्योंकि नए जितने भी हैं वो इस काम में घुसते ही नहीं, ना किसी बच्चे को बैठने ये काम करने देते हैं। उससे भी तो बहुत प्रॉब्लम हुआ है, कोविड से की वजह से भी। अब कोई मतलब इसमें कम से कम अगर 4 बाई 6 कहीं पे लगा हो तो उसमें कम से कम दो बंदे बैठते हैं, तो जब एक साथ बैठ ही नहीं सकते तो फिर वो कैसे करेंगे वो काम? अब खाली 2 बाई 3 हो या 1.5 बाई 1.5 हो या 2 बाई 4 हो, बस इससे ज़्यादा बड़ा कारपेट हम बना ही नहीं सक रहे हैं, क्योंकि वो कोविड की वजह से भी है। इस पिछले साल से, एक साल होने को अब उसमें भी मतलब 6 महीने हो रहे हैं, तो वो भी अब अलग-अलग हो गए हैं। जितने भी छोटे-छोटे कारीगर हैं वो उन्होंने बंद किया है, अब वो सब्ज़ी बेच रहे हैं या फिर मज़दूरी जा रहे हैं।